जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं trick for Perkin reaction trichology से। तो ट्रिकोलॉजी में हम लोग जानेंगे one minute trick for Perkin reaction, और मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि अगर आप ये ट्रिक सीख लेते हैं तो एक मिनट तो मैंने बहुत ज्यादा बोल दिया, इससे भी कम समय में आप किसी भी रिएक्शन के अंदर बता पाएंगे कि उस Perkin reaction का पर्किन प्रोडक्ट क्या होगा। Reaction of aromatic aldehydes with acetic anhydride in presence of base yielded alpha beta unsaturated acid। आप जानते हैं बच्चों, Perkin reaction में एरोमेटिक एल्डिहाइड की रिएक्शन एसिटिक एनहाइड्राइड से कराई जाती है, जिससे हमको मिलता है अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड। ये हम लोग आपको एग्जाम्पल के साथ याद दिला देते हैं। तो देखिए ये हमारा बेंजल्डिहाइड है, एरोमेटिक एल्डिहाइड है, इसके अंदर अल्फा एच नहीं है। ये हमारा एसिटिक एनहाइड्राइड है, बेस की प्रेजेंस में हमने इसको हीट कराया और जो हमारा यहाँ पे मेन प्रोडक्ट होगा वो होगा alpha beta unsaturate carboxylic acid या एसिड भी बोल सकते हैं। और इसका जो नेम होता है काफी मशहूर नाम है ये सिनेमिक एसिड। तो ये अल्फा बीटा अगर यहाँ पे फिनाइल रिंग लगा है तो अल्फा बीटा अनसैचुरेट एसिड को हम लोग सिनेमिक एसिड भी बोलते हैं और एसिटिक एसिड हमारा यहाँ पे साइड प्रोडक्ट होता है। सर वो तो ठीक है, ट्रिक की बात कीजिए ना, तो आइए ट्रिक पे चलते हैं। ये है हमारा वन मिनट ट्रिक। यहाँ पे आप एरोमेटिक एल्डिहाइड को कुछ इस तरीके लिखिए कि डबल बॉन्ड ओ आपका इस तरफ बाहर की तरफ आए और एनहाइड्राइड का आप सी एच थ्री ग्रुप से एच टू को बाहर की तरफ दिखाएंगे। यहां से वाटर का रिमूवल होगा, लेकिन ये वाटर जो यहां से बाहर निकलेगा ये आपको यहीं पर कंज्यूम करना है। आप जानते हैं वाटर जो होता है वो पोलर इन नेचर होता है, हाइड्रोजन पार्शियली पॉजिटिव होता है और ऑक्सीजन पार्शियली निगेटिव होता है। आपको यहां से या यहां से कहीं से भी क्लीव कीजिए, मैं इसको यहां से क्लीव करता हूं। अगर आप यहां से क्लीव करेंगे तो आप देखिए कि यहां पे ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिव पे कौन सा पार्ट जाएगा, इलेक्ट्रोपॉजिटिव, यानी कि एच यहां पर आएगा। क्लियर हुआ आपको? और कार्बन जो है वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव है ऑक्सीजन के कंपैरिजन में, तो यहां पे OH जाएगा। तो अब देखिए आपका क्या बनेगा। तो देखिए यहां पे बेंजीन पे C H double bond C H single bond C double bond O O H. Clear हुआ? मैं इसको पूरा कर देता हूं, मैंने रोक के रखा हुआ था ताकि आपको ये क्लियर हो जाए। ये देखिए यही तो था आपका ऊपर अल्फा बीटा अनसैचुरेट एसिड या सिनेमिक एसिड, और सर साथ में बनेगा हमारा एसिटिक एसिड। क्लियर हुआ बच्चों? आपको क्लियर हुआ होगा। फिर भी आपको अगर डाउट है तो मैं एक दूसरा एग्जांपल भी लेता हूं आपके लिए। देखिए बच्चों, हमने यहाँ पे एक डिफरेंट मॉलिक्यूल लिया है, इसको आप सिंपली बोल सकते हैं हेट्रोसाइक्लिक एरोमेटिक एल्डिहाइड। क्लियर? हमने सी एच ओ को ऐसे लिखा है इस बार, और हमने सी एच थ्री के एच टू को ऐसे लिखा।
आप जानते हैं कि पहले यहाँ से सी एच ओ का ओ और यहाँ से एसिटिक एनहाइड्राइड से एच टू लेके हम लोग वाटर बाहर निकाल देंगे। ये वाटर आपको यूज करना है। सर कैसे करेंगे, यहाँ पे ये वाला बॉन्ड आपको क्लीव करना है, तो हम लोगों ने यहाँ से कहीं से भी कर सकते हैं आप, बस आपको ध्यान रखना है कि जो आपका वाटर होता है वो पोलर होता है। वाटर बोले तो उसके अंदर पार्शियली पॉजिटिव एच और पार्शियली निगेटिव ओ होता है। अब आप जानते हैं कि ऑक्सीजन और कार्बन के बीच का बॉन्ड टूटा है, ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो यहाँ पे एच आ जाएगा, कार्बन पे OH चला जाएगा। तो देखिए सर क्या होगा, C H double bond C H, clear हुआ आपको, ये बना आपका डबल बॉन्ड। और यहां से आपका, मैं इसको दिखा देता हूं बच्चों कुछ इस तरीके से, सी एच, ये हो गया है सी डबल बॉन्ड ओ और ये बन गया है ओ एच, और यहाँ पे मिलेगा आपको साइड प्रोडक्ट कार्बोक्सिलिक एसिड। तो अब आप किसी भी Perkin reaction के अंदर एक मिनट से भी कम समय में उस रिएक्शन का अल्फा बीटा अनसैचुरेट एसिड बना सकते हैं। होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा। जुड़े रहिए हमारे साथ कुछ ऐसी ही मजेदार ट्रिक्स के लिए जो आपको बहुत जल्दी ही देखने को मिलेगी।